हेलो दोस्तों फिर से स्वाइब अपका आयान्स टेक्निकल ग्यान यूटूब चनल में और आज मैं आपको इस्टूमेंटेशन टेक्नीशन के इंटर्वियो में मौश्ट कॉश्चन पूंचे जा सकते हैं वह आपको इस वीडियो में बताने वाला हूँ तो वीडियो में अं इस में मिलेंगे और इनके आंसर मैंने पिछला एक वीडियो बनाया था इंट्रिव्यू के उपर लेकिन मैं वह वीडियो में ज्यादा बहुत सारी चीज़ें कवर नहीं कर पाया था तो मैंने इसका यह पार्ट डू बनाया है और इसमें मैं मैं ही कॉशन पूचेंगा और मैं ही आंसर दूंगा और अगला पार्ट भी बनाऊंगा जिसमें आपको बेसिक जो भी आप मुझे कमेंट करोगे उसके इंटर्व्यू के उपर ही कॉशन और आंसर के सवाल जवाब होंगे और यह आपको मैं बेक टू बैक दो तीन सीरीज बन कि अग्शुल में इंटर्व्यू होता कायसा है आपकी हैजिटेशन और आपके जो बेशिक गॉशन होते हैं वह पूंचे जाते हैं तो वह आप मतलब की एकदम प्रेपयर हो जाओगे अग्दम तयार हो जाओगे आप इंटर्व्यू में कॉशन के आंसर दे सकते हो उसमें गलतिया होती हैं किस टाइब से लेंगविज यूज़ करते हैं क्या सारी चीजे उसमें मुझे सीखने को बहुत सारा मिला है तो आप वो वीडियो जरूर देखें अब बात करते हैं इस्टुमेंटेशन के कौशन के उपर इंटर्व्यू तो सबसे पहला कौशन यह बनता है संपया होतका क्या होता है जो इस्टुमेंट टेकनिशन का क्या होता है यह बन दो जोन करता है आप चल रहिए मतलब कि इस्ट्यमेंट इसट्यमेंट होता है अगर इस्ट्यमेंट में में तो उसको ट्रबोल सूट लृडश्च दो और स्टूर किð लिए इस्टूमेंटค frame करता इसके लिए इस्टूमेंटकिय काम करने कहले उसके स क्या थो Inspirqué मैंने एक वीडियो बना रखा है उसका भी लिंक डिस्क्रिप्शन में दे दूँगा आप जाके वीडियो देख सकते हो कि किस टाइब के टूल्स की जुरूरत पढ़ती है टेक्निशन को नेक्स्ट कोशन हम पूसकता है सामने वाला कि ओ धर्मो कपल और अर्टिडी क्या अंतर है ढाइब थर्मो कपल ट пой हैon में मिध्र क्या है ठर्मो कपल टैंप्रिछर मेजर करता है। इसेमल क्यूंद में,' मदता है भर मदता काम होता है मनलब थर्मोकपल में मिली वोल्ट मिलेगा तो वह मिली वोल्ट कर लेते हैं डाटमिटर होता है उसके थूरू हम कर लेते हैं टै। फार्म में बात करें आइग आठी डी की तो आठी डी तो यह विक्लम अलिमेंट है और यह दिस्टेंश देता है जब सरी टैंपरीचर पड़ता है तो इस आण पॉजेटीव टॉपी टाइप की होती है,So is it, जो मोस्तिक सχती हुआ है, प्लेटीनबायर ओर थर्मो कनको भी कई टाइप होते है, ज बताना है एक बता सकते हो अगर बेना प्रिंशीपल चीज़ पोचता है उसको बता सकते हो इसके बाद हम next बात करते हैं बिए कंट्रोलर का मतलब एक लूप होता है जो फीडबेक प्रेशर को मेजर करता है और उससे से अग्याया कनबट करता है फ्रिचर को Σीगिनल these गातर होता है है कि सभी प्रोसेस कंट्रोल सिस्टम में फीड़बेक का क्या का रॉल होता है feedback loop process variables को continuously monitor करता है और variation को correct करता है ताकि desire output maintain रहे ठीक है control valve और on of valve में क्या आंतर यह question जरूप पूच सकता बंदा और पूछे ना पूचे यह question जरूप पूच सकता है क्योंकि यह simple question और simple answer इसका दे सकते हो आप control valve process flow को regulate करता है जबकि on-off valve करता है या तो सिर्फ flow को start करेगा या stop करेगा मतलब की जो हमारा control वाल होता है देखो 25-50-75-100 इस टाइप से control करता है उसको regulate करता है और on-off valve सिधा या तो उसको बंद करेगा या चालू करेगा सीधा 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 उसको यूज किया जाता है अप्रिशन उसका यह सोबी से होता है उसका पुरा control सोबी से किया जाता है ठीक है यह समझ में आगए होगी आपको नेक्स्ट कोश्चन है ट्रांस्ट्यूजर और ट्रांस्मीटर में क्या अंतर है ट्रांस्ट्यूजर एक फिजिकल कॉन्टिटी को इलेक्टिकल सिगनल में कंषिध करता है जबकि इस सिगनल को प्रोसेस कंट्रोल में अपिसने का काम करता है मतलब ही हो रहा πα्रणस्टमिटर से मतलब ट्रांस्मिट हो रहा है ट्रांस्टी यूजर से अध्लब उसको एक फॉर्म से दूसरी फॉर्म में चेंज कर रहा है था तो यह लिए गूंकर को इसको control और मोनिटर करता है तो प्यल्सी क्या करता है चंट्रोल करता है और मोनिटर भी करता है तो सीधा सिंपल सा इत्ता अंसर देना है अब ज्यादा कुछ सिंपल सकते हैं सब्सक्राइब करता है तो इसको कम्यूच करमाने क काम क्या जाता है हाड अलग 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 कमपनिच के होते हैं लेकिन इसकी फॉल फॉर्म होती है वह है एड्रेसेबल रिमॉर्ट ट्रांस ड्यूसर अगर आपने इत्ता वह चमते को पता है इसकर इसका रडा बूद्ध इम्पोर्टेंट अलग प्ले करता है इस्टुमेंटेशन इस्टुमेंटेशन फिल्ड में तो सुपरबाइजरी कंट्रोल एंड डाटा एक क्विश्चन यह एक सिस्टम है जो इंडेस्टियल प्रोसेस को मॉनिटर और कंट्रोल करता है यूजिंग डाटा फ्रॉम रिमॉंट लोकीशन देखो इसकाड़ा जो हमा बेरी है तो वह हमें वीजुली दिखाने के लिए काम आता इसका ठीक है तो सुपरबाइजरी कंट्रोल डाटा एक क्योश्चन है इसका फुलपॉम आपको पता चली गया है नेक्स्ट हमारा कॉश्चन आता है इस्टुमेंटेशन टेक्निशन को इलेक्टिकल सिस्टम का कि इस्टुमेंटेशन टेक्निशन है उसे इलेक्टिकल की फिल्ड की नौलेज होना चाहिए नहीं होना चाहिए यह कॉश्चन पूचा गया है तो इस्टुमेंटेशन टेक्निशन का क्या है कि इलेक्टिकल सिस्टम का बेसिक ग्यान होना ही चाहिए क्योंकि इस्टुमेंट कंपरेशन को इफड़ने तुमेंटेशन टेक्टिकन को वैसे पढ़ता भी है रस्टेंज टैंपरिचर श्वरी रस्टेंश बोल्टेज एंप्यर जिस सारी चीजे वैसे उसको पढ़ना ही होती है लेकिन फिर भी उसको पढ़ने के बाद भी नॉलेज होना चाहिए इस्टु वोल्ट कुछ मडश्यों कर दो शोन् सरकार से काम नहीं होता है , तो कह पूरा पूरा प्रोपरटली यह जियान है प्रोपरली को पहले चेक करो कितनी इने और यह नहीं ने निकाल वाइंट तरह आप काम करी काम करनी के वाद यहां से वापस रहेंड रहें वह कनेक्शन कर दिये जाने चाहिए तो यह कुछ चीजे है इसके बाद हम आगे बात करेंगे तो वीडियो थोड़ा सा गया ज्यादा लंबा हो सकता है इसलिए मैं अभी कुछ और अब प्रोग्रामन लॉजिक कंटॉल मेंकी अपना प्लक के साथ सब्सक्zeug earaltro ऑया जो सेंट्रल होस्ट कंप्यूटर को डाटा भीजती है है जो हमारा सेंट्रल होस्ट कंप्यूटर होता है इसको और शक्रम टाड़ने का काम होता है ठीक है है इस कडिसे अज़िश्च्रो और मॉनिटर करने का काम करता है यूजिंग डिस्टुबिटेट कंटॉलर जैसे कि हमारा पील्च है ऐसे डीस होता है पील्च फास्ट होता है डीस थोड़ा सा नेनो सेकिंड के अंतर में कुछ स्लो होता है लेकि आज कल एड़ वांस आ रहे हैं दोनों लगबख बरावरी सहम है पर पील्च को हम एसडी में यूज़ करते हैं जबकि डीस को में यूज़ नहीं करते हैं ठीक है यह चीज़ आपको पता होना चाहिए बाकि आपको इसके उपर डीसी है सो पील्च उपर और सकाड़ा के उपर यह अलग से सेपरेड एक वीडियो बनाएंगे कॉशन आंस